आज दीदी जी ने चेलाराम जी को याद किया। चेलाराम और उनकी युगल बुजुर्ग थे। उनकी विशेषता, वो कभी क्लास नहीं मिस करते थे। और राजेंद्र नगर से करोल बाग तक चेलाराम जी सुंदरी बहन को पीछे साइकिल के कैरियर पर बिठा करके ले आते थे और डेली क्लास करते थे। और दोनों की एक स्थूल विशेषता थी कि जिस चीज़ को सुंदरी बहन हाँ करती थी उस चीज़ को चेलाराम जी ना करते थे। <laughs> ना का मतलब हाँ, वो कईयों की आदत होती ना कि जिस चीज़ को हाँ करना होता है वो ऐसे ऐसे करते हैं, मतलब वो भी हाँ ही होती है लेकिन देखने में वो ना होती है। <laughs> तो <laughs> और Brahma Baba के टाइम के थे वो, और विशेष बाबा के लिए मधुबन में वो कमल गट्टा होता ना, वो जो कमल के ऊपर नहीं लगता है बीज, वो कमल गट्टा, वो फल बाबा Brahma Baba के लिए विशेष भेजते थे। वो उनकी विशेषता थी। और कोई फल भेजे या ना भेजे लेकिन वो जरूर भेजते थे बाबा के लिए। तो बाबा ने आज विशेष निर्माणता की बात जो सुनाई कि निर्माणता ही महानता है। तो देखो, Brahma Baba के निर्माणता से ही परिवर्तन हुआ है। अब आपको दो बातें सुनाऊंगा जो कि Brahma Baba की निर्माणता की। पहली बात तो एक अखबार वाला भाई था, उसका नाम था विश्वामित्र। विश्वामित्र नाम की अखबार निकालता था, सुना होगा बहुत से भाई, भाई बहनों ने। तो वो अखबार में बहुत उल्टी पुल्टी बातें बाबा के लिए लिखता था और यहाँ तक भी लिखा कि ये बाबा तो पहले साइकिल का मैकेनिक था। तो आए दिन कुछ ना कुछ बातें लिखता था। तो एक बार निर्मल शांता दादी जी ने, जो बाबा के लौकिक में बच्ची भी थी और आपके बिहार, बंगाल, उड़ीसा, ये सब जो पांच छह स्टेट्स हैं, इनकी वो इंचार्ज भी थी। तो उन्होंने बाबा को कहा कि बाबा, क्यों नहीं हम इसके ऊपर केस कर दें, मैं तो जीती जागती हूँ, मैं प्रमाण दे सकती हूँ कि बाबा साइकिल का मैकेनिक नहीं था, वो हीरे जवाहरात का व्यापारी थे, बड़े बड़े राजाओं के पास जाते थे। तो बाबा तो उनकी बात सुन करके मुस्कुराने लगे और बाबा ने कहा, क्यों, क्या बाप अपने बच्चों को बच्चों के ऊपर केस करने की छुट्टी देगा? तो निर्मल शांता दादी जी ने कहा कि बाबा वो तो आज कुछ लिख रहा है, कल को कुछ लिखेगा, फिर तो लिखते रहेगा ऐसे उल्टा पुल्टा, इसका भी तो कुछ हल होना चाहिए ना। तो बाबा ने कहा कि उसको लिख दो, आप विश्वामित्र हो, हमारे भी मित्र हो, विश्व के भी मित्र हो, निंदा हमारी जो करे मित्र हमारा सो। तो इस प्रकार से जब उसको पत्र गया, उसने पत्र को पढ़ा तो उसने कहा ये पत्र कोई इंसान नहीं लिख सकता है कि मैंने जिसके लिए इतनी ग्लानि लिखी वो हमको मित्र कह रहा है, नहीं तो कई लोग तो मानहानि का मुकदमा भी चला देते हैं। तो उसने कहा ये तो कोई भगवान ही होगा या देवता होगा जिसने ऐसा लिखा है। फिर वो संपर्क में आया, धीरे धीरे सब बदल गया, अच्छी बातें लिखने लग गया। तो ये बाबा ब्रह्मा बाबा की निर्माणता की ही विशेषता है। बाबा ने कहा निर्माणता ही महानता है। दूसरी बात, एक सन्यासी आया था बाबा के पास। बहुत से लोग बाबा को मिलने के लिए आते थे, लेकिन वो बहुत गुस्से गुस्से में था। तो एक दो बहनों ने उससे बात किया, लेकिन उसने कहा मैं किसी से बात नहीं करना चाहता हूँ, मैं तो डायरेक्ट दादा से मिलना चाहता हूँ जिन्होंने ऐसी संस्था चलाई है। और मतलब उसने सुनी सुनाई बातें थी उसके पास में, तो उसने सोचा था कि ये संस्था अच्छी नहीं है, ठीक नहीं है, तो सुनी सुनाई बातों के आधार पर वो बहुत गुस्से में था। तो उसको बोला अच्छा रुको, मैं आपका मैसेज बाबा के पास पहुंचा देते हैं। बाबा के पास वो बहन गई तो और बाबा को कहा कि बाबा वो तो बहुत गुस्से में है, आप कैसे मिलोगे, वो तो पता नहीं कुछ कर ना देवे। तो बाबा ने कहा वो सन्यासी बच्चा भी तो मेरा ही बच्चा है ना। तो देखो बाबा की एक शुभ भावना जो थी, वो शुभ भावना भी एक दूसरे तक भावनाएं पहुंचती है। तो बाबा ने कहा उसको बिठाओ, उसको बोलो बाबा मिलेंगे आपको, आप बैठिए। उसको बोला आप बैठिए, बाबा आ रहे हैं, आपको मिलेंगे। अब उस समय कुछ भी सोफा कुर्सी अपने ही यज्ञ में नहीं हुआ करता था। मधुबन में डिस्पेंसरी आपने देखी होगी पांडव भवन में, उस डिस्पेंसरी के पीछे बाबा मुरली क्लास कराते थे। केवल मम्मा और बाबा की दो संदली होती थी बस, उसके ऊपर बहुत पतली गद्दी होती थी और सामने की जगह जो थी उसमें रोज दरी बिछा दिया जाता था और बाबा जब क्लास पूरी कर लेते थे तो वो दरी को समेट लेते थे और सभी पट में ही बैठते थे। जब सन्यासी आया तो उसे कहा कि आप बैठिए, बाबा आ रहे हैं। और उसने इधर उधर देखा, कुछ है ही नहीं, वो दरी पड़ी हुई थी, दरी बिछी हुई थी, तो दरी के ऊपर बैठ गया। जब बाबा आए तो बाबा ने आते ही उसको देखा, वो तो नीचे पट में बैठा है। तो बाबा ने कहा कि अरे मेरे बच्चे को, मीठे बच्चे को पट में बिठा दिया है। बाबा ने अपनी गद्दी उठा करके उस सन्यासी को दिया बैठने के लिए, बोला इस पर आप बैठिए। तो कहने लगा नहीं बाबा ये तो आपकी गद्दी है। बाबा ने कहा नहीं नहीं ये तो आपकी है, आप बैठिए। आप अगर संन्यास धारण नहीं करते, संन्यास धर्म को नहीं अपनाते, तो ये भारत तो विकारों की अग्नि में जल गया होता। आपने इस भारत को थमाया है, सहारा दिया है, तो इस पर आप बैठिए। वो भी इंटेलिजेंट था सन्यासी, उसने कहा नहीं बाबा आप बैठिए, मैं ठीक ही हूँ। खैर बाबा ने भी गद्दी नहीं लिया, साइड में रख दिया, और वो सन्यासी ने भी गद्दी नहीं लिया। उस सन्यासी के ऊपर सबसे बड़ा प्रभाव बाबा की यही निर्माणता की पड़ी। उसने कहा कि देखो, कोई भी संस्था का जो बड़ा होगा वो कभी भी अपनी गद्दी दूसरे को नहीं देगा। एवं गुरुद्वारे में भी आप जाएंगे तो ग्रंथी भी अपनी गद्दी पर ही बैठा रहेगा, कोई भी आ जाएगा बड़ा तो ये नहीं कहेगा कि तुम हमारी गद्दी ले लो। तो ऐसे ही उसको ये प्रभाव पड़ा कि देखो संस्था का जो सबसे बड़ा है वो कितना निर्माण है। तो बाबा अभी उसने ज्ञान तो सुना नहीं, फिर बाबा से दो चार मिनट बात किया और बाबा ने कहा बच्चे कुछ पूछना हो तो पूछो। तो उसने कहा नहीं बाबा मुझे कुछ नहीं पूछना है। और बाबा का ये जो कुशल व्यवहार जो है, ये व्यवहार देख करके उसके ऊपर प्रभाव पड़ा। अभी तो उसने ज्ञान कोर्स कुछ भी नहीं किया और ज़्यादा संस्था के बारे में जानता ही नहीं था, लेकिन व्यवहारिकता जो है, जो प्रैक्टिकल चीज़ है, वो उसके ऊपर छाप डाल दी और उसी से ही वो शांत हो गया। तो देखो बाबा, Brahma Baba में ये एक निर्माणता थी। हर एक बच्चे को आगे बढ़ाने के लिए बाबा उनको उमंग उत्साह भी देते थे, आगे बढ़ाने के लिए बड़ी ही निर्माणता से उसको समझाते थे, कभी कुछ नहीं कहते थे, कोई सदैव पॉजिटिव बातें ही कहते थे। तो इस पर हमें याद आया कि मैं बाबा के कमरे में सेवा कर रहा था, तो आपको बतलाया था ना कि मैं पर्दे के पीछे कुछ ना कुछ कार्य कर रहा होता था और कई भाई बहनें आते थे बाबा को, बाबा के कमरे में मिलते थे। उन दिनों में ज़्यादा पार्टियां नहीं होती थी, चार पाँच छः आ गए ऐसे आते थे, आठ दस आ गए मानो बहुत आ गए। तो पाँच छः भाई बहनों की पार्टी आई, मतलब दो भाई थे उसमें, शायद तीन चार माताएं थी, टीचर बहन थी। तो टीचर बहन आई और बाबा के पास कहती है, बाबा मैं जो पार्टी लाई हूँ तो आपको मिलाने के लिए ले आऊँ। बाबा से टाइम पूछ रही थी, तो बाबा ने कहा हाँ बच्ची ले आओ। वो ले आई पार्टी को, लेकिन पार्टी लाने से पहले बाबा को कहती है कि बाबा इस पार्टी में दो भाई हैं, एक भाई तो कहना मानता है, बहुत अच्छा है, सेवाधारी है, आज्ञाकारी है, लेकिन जो दूसरा भाई है वो कहना नहीं मानता है, वो अपनी चलाता है, मन मर्जी से ही सेवा करेगा, मूड में आएगा तो करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो उसको आप थोड़ा समझा देना।
तो बाबा ने तो कुछ नहीं बोला, बाबा ने सुन लिया उसकी बात को। जब वो पार्टी लेके आई तो बाबा जैसे नॉर्मल रीति से सभी बच्चों से मिलते थे, हाल चाल पूछते थे, बच्चे यात्रा कैसी रही ये सब पूछते थे, पहले कभी मिले हो, तो इस प्रकार की बातें बाबा पूछ करके और फिर वो टीचर बहन ने इशारा कर दिया बाबा को, बाबा ये वाला बच्चा है, पीछे बैठी थी टीचर बहन। तो बाबा उस बच्चे को देख करके दृष्टि दिया और बाबा ने कहा कि ये जो बच्चा है ना, जो कहना नहीं मानता था, जिसके लिए टीचर बहन ने इशारा दिया था, तो बाबा ने कहा ये जो बच्चा है ये मेरा बहुत आज्ञाकारी बच्चा है, सर्विसेबल बच्चा है। तो इस प्रकार से हमें तो अभी ध्यान नहीं है आठ दस बातें, क्योंकि उस समय तो हम ये, मैंने ये कभी सोचा ही नहीं था कि हमें सुनाना पड़ेगा तो बाबा की सारी बातें नोट कर लूं, लेकिन भाव उसका यही था कि बाबा ने बहुत महिमा किया उसकी, आठ दस पॉइंट उसको बाबा ने कह दिया कि ये सर्विसेबल है, आज्ञाकारी है, मीठा है, ऐसे ऐसे करके बाबा ने सुनाया। तो वो सब अंदर अंदर तो हंस रहे थे कि भाई ये बाबा तो इसकी महिमा किए जा रहा है, और टीचर बहन भी चुप करके सुन रही थी क्योंकि कुछ तो कह नहीं सकती थी। तो जब बाबा मिल लिए सभी से, टोली दे दिया, सबको टोली भी खिलाया बाबा ने, और हम भी अंदर थे। तो जब भी बाबा टोली देते थे ना पार्टियों को, तो कई बार हमें भी चांस मिल जाता था टोली लेने का। तो बाबा के नज़दीक होने का ये फायदा होता था। और बाबा के पास एक लाल केला होता था इतना बड़ा, शायद बॉम्बे से या कहीं से आता था, मोटा मोटा लाल रंग का। तो वो बाबा जरूर देते थे, कोई खास होता था ना तो बाबा दिखाते थे उसको, वो देते थे। सब पार्टी मतलब भाई बहनें मिल करके चले गए और टीचर बहन बाबा के पास बैठी रही। तो टीचर बहन कहती, बाबा आप भूल गए क्या, उसकी महिमा करनी थी आपने इसकी कर दिया। अब बाबा तो बाबा ही हैं, फुल अथॉरिटी वाले भी हैं और अंतर्जामी भी हैं बाबा, दोनों ही बातें हैं। बाबा मुस्कुराने लगे और बाबा ने कहा, बच्ची ये बच्चा जो है ना आगे चल करके बहुत सेवा करेगा। जैसे कि बाबा ने ये वरदान दे दिया, और जब उसको मिल रहे थे तब भी बाबा ने वरदान दिया कि ये मीठा बच्चा है, सर्विसेबल बच्चा है।
फिर बाबा ने उस टीचर बहन को कहा कि आगे चल करके ध्यान रखना, ऐसे बहुत से लोग आएंगे जो अंदर घुसना चाहेंगे, बाहर से उनका रूप होगा सेवा का, और सेवा करके वो आगे बढ़ना चाहेंगे, अंदर घुसना चाहेंगे, तो उनसे सावधान भी रहना है, परखने की शक्ति भी रखनी है। तो इस प्रकार से बाबा ने टीचर बहन को थोड़ा सा बताया। अब सब चले गए। शाम के टाइम, मतलब लगभग दो तीन घंटे के बाद बाबा चक्कर लगा रहे थे, तो वो भाई ने कहीं से बाबा को देख लिया और बाबा के पास आके कहने लगा, बाबा आपने तो हमारी बहुत महिमा किया, लेकिन हमारे अंदर कई कमियां हैं। उसने सच्चे दिल से बाबा को अपनी कमी सुना दिया। तो जब बाबा को सच्चे दिल से अपनी कमी निकाल दी, सुना दिया, और कहते भी हैं कि सच्चे दिल पर साहब राजी। तो जैसे नहीं कोई घड़े के अंदर गंदा पानी भरा हुआ हो तो पानी बिल्कुल गिरा दिया जाए, तब हम उसको साफ पानी भर सकते हैं। तो उसके बुद्धि रूपी घड़े में या मन में, मन रूपी घड़े में जो भी था वो सब उसने निकाल दिया बाबा के आगे। तो जो बाबा ने वरदान दिया वो उसके अंदर समा गया। तो देखो, हर एक बच्चे को बाबा आगे बढ़ाने के लिए सदैव उसकी महिमा करते थे। आपने भी भले साकार में बाबा को नहीं देखा, लेकिन अव्यक्त बाबा को बहुत से भाई बहनों ने देखा। जब भी बाबा मुरली क्लास चलाते थे अव्यक्त वाणी, तो बाबा हर एक बच्चे को, हर एक बच्चे की महिमा करते थे। भाई ये बच, सभी बच्चे मेरे दिल तख्त नसीन हैं, सर्विसेबल हैं, दिल पर चढ़ने वाले बच्चे हैं, सिर के ताज हैं। कितनी कितनी बाबा महिमा किया। बाबा ने कभी किसी बच्चे की कमी नहीं देखी। तो ऐसे ही अगर बाबा कमियां देखता तो आज हम यहाँ होते ही नहीं। लेकिन बाबा ने क्या देखा कि ये भविष्य में मेरा बच्चा जो है ना, राजा बच्चा बनने वाला है। वर्तमान में भी गुलजार दादी जब क्लास कराती थी तो कहती सभी बाबा के राजा बच्चे हैं। और बाबा ने भी सबका भविष्य देखा कि ये भविष्य में देवी देवता बनने वाले हैं। तो भविष्य को देख करके ही बाबा ने मुरलियां चलाई कि ये मेरे बच्चे हैं, ऐसे लायक बच्चे बनने वाले हैं। तो उस संपूर्ण स्वरूप को देख करके ही बाबा सबकी महिमा करके और हर एक बच्चे को आगे बढ़ाया।
बाबा ने कभी किसी की कमी नहीं देखी, यहाँ तक कि कमी में भी पॉजिटिव देखते थे बाबा। एक बार की बात है, हमसे गिलास टूट गया कांच का, बाबा का ही कांच का गिलास टूट गया। तो अब दूसरा गिलास जो है लच्छू दादी लेके आई, तो मैं भी वहीं खड़ा था, बाबा भी वहीं खड़े थे, लच्छू दादी वहीं खड़ी थी। तो बाबा ने कहा, मेरे से पूछा, बच्चे वो गिलास, मेरे को गिलास दिया, मतलब लच्छू दादी ने तो गिलास दिया, जा करके वहां रख दो जहां रखा जाता है। बाबा ने इतने में पूछ लिया कि बच्चे ये गिलास कैसे टूटा। अब मैं इतना भोला था, मैंने ऐसे करके दिखा दिया कि वो गिलास ऐसे टूट गया, मतलब तोड़ दिया। <laughs> तो बाबा मुस्कुराने लगे और बाबा ने कहा कि ये बच्चा तो प्रैक्टिकल करके दिखाने वाले है, मतलब ये प्रैक्टिकल करने वाला है। तो उसमें भी देखो बाबा ने पॉजिटिव निकाल दिया। अगर आप सोचो कि दूसरा कोई होता तो क्या कहता कि तुम तोड़ दिया, एक तो पहले तोड़ा और एक अभी तोड़ दिया। और बाबा ने क्या कहा, ये बच्चा तो प्रैक्टिकल करने वाला है, प्रैक्टिकल बच्चा है। तो देखो हर चीज में बाबा जो है पॉजिटिव उठाते थे। तो इस तरह से बाबा हर बच्चे को आगे बढ़ाते थे। हम तो छोटे थे, ज़्यादा कुछ आता ही नहीं था, सब कुछ बाबा ने ही सिखलाया। फिर आपको दूसरी कहानी सुनाते हैं कि बाबा और मम्मा के रूम की सेवा पूरी करके मैं किसी काम से किचन में गया था, किचन से कुछ लाना था। मम्मा की सेवा में जमुना दादी थी ना, तो वो कहती थी कि मम्मा के कमरे में धूपवास कर दिया करो। धूपवास समझते ना, वो आग अंगारे में वो डालते हैं सामग्री। तो मैंने सोचा कि मैं मम्मा किचन में जाऊं, किचन में ही अग्नि मिलती थी अंगारा, तो लेके आता हूं। तो वहां पर बाबा खड़े थे। अब मैंने तो बाबा को देखा नहीं था, मैं जैसे ही किचन में घुसा तो बाबा ने मुझे देख लिया। बाबा कोने में खड़े थे। बाबा ने कहा, बच्चू इधर आओ। मैंने कहा जी बाबा। बोला रोटी पकानी आती है? मैंने कहा नहीं, अब मैंने कभी रोटी कभी पकाया ही नहीं था, छोटे से बाबा के पास पहुंच गए थे। तो बाबा ने पूछा सीखोगे? मैंने हाँ जी कर दिया।
तो इतना बड़ा तवा था जो लकड़ी के, लकड़ी का ही चूल्हा होता था उन दिनों में, तो गैस सिस्टम नहीं था। और चूल्हे की ऊंचाई जो थी इतनी थी, और जब मैं चूल्हे के आगे खड़ा हुआ तो चूल्हे की ऊंचाई मेरे यहाँ आती थी गर्दन तक, वो इतना ऊंचा चूल्हा था। बाबा तो खैर लंबे थे। बाबा ने क्या किया, उस चूल्हे मुझे दिखलाया कि देखो चूल्हे में आग लकड़ी है, उसको आगे बढ़ा करके और लकड़ी जला करके बाबा ने सिखलाया। तो जितने भी भाई बहनें जो महारथी भाई बहनें बने हैं, उन्होंने सब प्रकार की सेवाएं की है। तो उस समय दादा विश्वतन जी की सेवा होती थी रोटी पकाने की। दिन में बारह बजे की रोटी वो पकाते थे। तो उन, उस समय दादा विश्वतन जी किसी काम से बाहर गए हुए थे और वो नहीं पहुंच पाए थे, तो कोई और भाई नहीं था रोटी पकाने वाला। और पहला मैं पहला ही पहला मैं समर्पित हुआ था मधुबन में, छोटे से थे। बाबा ने कहा आओ सिखाता हूँ। मैं खड़ा हो गया बाबा के पास। बाबा ने चार रोटी डाल करके तवे के ऊपर सिखाया, और जैसे बाबा रोटी पलटते थे ऐसे ही मैं भी रोटी पलटने लग गया, सीखने लग गया। और ये उस समय की बात है, ज़्यादा भाई बहनें नहीं थे, मुश्किल से पंद्रह बीस भाई बहनें मधुबन में थे बस। आधा घंटा बाबा साथ में खड़े होकर के सिखलाते रहे, उसके बाद बाबा चले गए। तीन चार रोटी लास्ट की बच गई थी, तो जो माता रोटी बेल रही थी, अकेली माता रोटी बेल रही थी, वो फारिग हो गई, तो फिर उसने मुझे मदद कर दिया। और वो पहला दिन था मेरा जो मैं चूल्हे के आगे खड़ा हुआ किचन में। आंख में इतना धुआं भर गया, पानी आने लग गया आंख से, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। लेकिन रोटी पक गई, कैसे पक गई वो भी पता नहीं, पक गई मतलब। तो मैंने सोचा किचन के पीछे पानी का नल था, मैंने सोचा जा करके आंख धुलाई करता हूँ, और आंख धो रहा था तो सामने बाबा का झूला था, बाबा झूले के ऊपर बैठे हुए थे। तो बाबा ने फिर देखा और देख करके फिर आवाज लगाई। मैं बाबा के पास गया तो बाबा ने ऐसे पकड़ करके अपने बाजू में हमको झूले पर बिठा लिया, और कोई नहीं था, सिर्फ मैं और बाबा, और कोई नहीं था वहां।
बाबा के हाथ में मेरा हाथ था। बाबा लंबे थे, वो अकेले ही पांव से झूले को पेंग रहे थे, झूल रहे थे, झूला झुला रहे थे। और झुलाते झुलाते थोड़ी देर के बाद पूछते हैं, बच्चे किसके साथ झूला झूल रहे हो? मैंने कहा शिव बाबा के साथ। फिर बाबा चुप हो गए। और दस मिनट बीता होगा तो बाबा ने कहा कि जो बच्चे बाबा का कहना तुरंत कहना मान करके सेवा में लग जाते हैं वो सर्विसेबल बच्चे हैं। इतने में भोली दादी आ गई, उसने सुन लिया ये बात। और मैं तो इस बात को समझा ही नहीं कि सर्विसेबल बच्चे ये सब। तो भोली दादी ने बताया कि तुमने जो अभी बाबा की बात, बाबा रोटी पकाया, जो बाबा को हाँ जी किया, इसलिए बाबा तुमको सर्विसेबल कह रहे हैं। तब थोड़ा समझ में आई बात। फिर थोड़ी देर के बाद बाबा ने कहा कि बाबा को तो हमें एकांत बहुत प्रिय लगता है, जो बच्चे एकांत में रह करके बाबा को याद करके और बाबा को चार्ट दिखाएंगे ना, तो वो बच्चे बाबा के दिल पर चढ़ेंगे। तो मुझे भोली दादी ने कहा क्योंकि कि आज बाबा को अपने पूरे दिन का चार्ट लिख के दिखाना, कितना बाबा को याद किया, क्या सेवा किया। अब सेवा तो यही स्थूल ही करते थे। तो मैंने लिख करके और बाबा को जो दिया और उसमें दिखाया बाबा को कि बाबा ये हमारा चार्ट है। तो बाबा ने उस कागज के ऊपर सिग्नेचर किया अपना, जो बाबा पत्र लिखते थे नहीं, बाबा बच्चों को पत्र लिखते थे तो नीचे ऐसे ऐसे साइन करते थे, तो ऐसे साइन किया और सिंधी में लिखा बहुत अच्छा। फिर मैंने जा करके दादा भीष्टन को दिखलाया, मैंने कहा इसमें बाबा ने क्या लिखा है? तो बाबा ने कहा, दादा ने कहा कि बाबा ने लिखा है कि बहुत अच्छा। तो इस प्रकार से जो है बड़ी खुशी हुई, बड़ा उमंग रहा, बाबा के साथ झूला झूलने का भी अनुभव किया। फिर और थोड़ी देर बीता तो थोड़ी देर के बाद बाबा पूछते हैं मेरे से, बच्चे अति इंद्रिय सुख के झूले का अनुभव कर रहे हो? अब उस समय मेरे को अति इंद्रिय सुख क्या होता है वो मालूम ही नहीं था, लेकिन बाबा ने जो झूला शब्द कहा ना, झूला का अनुभव, तो मैं तो वो झूला शब्द सुन करके मैंने हाँ जी कर दिया, फिर अनुभव कर रहा हूँ। फिर झूले में बैठा हुआ था। फिर तो धीरे धीरे समझ में आने लग गया भाई अतीन्द्रिय सुख क्या होता है, ये सब बातें धीरे धीरे ज्ञान समझने लग गए।
तो सामने घड़ी थी, तो मैंने घड़ी में देखा पचास मिनट तक बाबा के साथ झूला झूले। तो इस प्रकार से एक छोटे से बच्चे को भी बाबा इतना स्नेह देते थे। और कोई भी भाई बहन, चाहे वो छोटा बच्चा हो, चाहे बुजुर्ग हो, चाहे बड़ा हो, जो भी बाबा से मिलते थे ना, तो बाबा से यही अनुभव करते थे कि सबसे ज़्यादा प्यार बाबा ने मुझे किया। अब छोटे से बच्चे को पूछेंगे तो कहेगा नहीं, सबसे ज़्यादा बाबा ने प्यार हमें दिया। एक बुजुर्ग से पूछेंगे वो कहेगा नहीं, सबसे ज़्यादा हमें दिया। हालांकि दोनों के अनुभव में रात दिन का अंतर है, लेकिन सभी यही कहते थे। उसका कारण यही था कि बाबा प्यार के सागर हैं, हम आत्माएं स्वरूप हैं, हम लोगों की कैपेसिटी है, क्षमता है एक, हम जितना ले सकेंगे उतना ही अनुभव करेंगे। लेकिन बाबा हमारी क्षमता से बाबा बहुत अधिक प्यार देते थे। जितनी हमारी कैपेसिटी है उससे कई गुना बाबा जो है प्यार देते थे। इसलिए हमको ऐसे लगता था कि सबसे ज़्यादा बाबा ने हमें प्यार किया, लेकिन बाबा हर एक को प्यार स्नेह देते थे। कभी कोई पार्टी आती थी तो बाबा कहते थे कि जो बढ़िया पत्र लिखेगा ना, सर्विसेबल करे, सर्विस करेगा, बढ़िया अच्छी सर्विस करेगा और बाबा को सर्विस समाचार देगा अच्छी अच्छी सेवा का, तो बाबा उसका पत्र जो है अपनी जेब में रखेंगे। तो इस प्रकार से बाबा उमंग उत्साह देते थे। और बाबा बॉम्बे गए तो क्लास में ही बाबा ने मॉर्निंग क्लास में अनाउंस किया कि हम बॉम्बे जा रहे हैं। क्लास पूरी हुई तो सब खड़े हो जाते थे, बाबा खड़े थे क्लास में, और वो पुराना क्लास था जो डिस्पेंसरी, बाबा की डिस्पेंसरी के पीछे के एरिया जो है, ज़्यादा लोग थोड़े आ जाते थे तो दरी बिछा देते थे, ईशु बहन के ऑफिस तक चली जाते थे। तब हिस्ट्री हॉल बन गया था लेकिन पूरा तैयार नहीं हुआ था।
तो बाबा ने मुझसे पूछा, बच्चे बॉम्बे चलोगे? तो मैंने कहा जैसे आपकी मर्जी, और कुछ जवाब तो मेरे को आया नहीं, हाँ जी बोलना भी नहीं आया। तो बाबा ने कहा मैं तो अर्ज कर रहा हूँ, अर्ज तो क्या अर्जी भी मेरी है और मर्जी भी मेरी है? तो इस प्रकार से बाबा ने कहा, और बाबा के साथ बॉम्बे जाने का मौका लगा। और मम्मा को बाबा ने कहा कि इसको एक श्री कृष्ण का चित्र दे देना, कोई भी मिलेगा तो उसको ये समझाएगा, थोड़ा सेवा करेगा। तो मम्मा ने हमको जो है चित्र भी दिया और बतलाया भी कि इस चित्र पर कैसे समझाना है श्री कृष्ण के चित्र के ऊपर। तो फिर हमने आगे उसको सेवा में भी सेवा भी किया और बाबा के साथ बॉम्बे में भी रहे, वहाँ भी सेवा किया। और जहाँ बाबा ठहरे हुए थे वहाँ से ही थोड़ी दूरी पर, दो किलोमीटर की दूरी पर पुष्प शांता दादी जी वाट सेंटर पर रहती थी। उस सेंटर का नाम था वाटरलू मेंशन। वहाँ पर पानी की कमी थी, लेकिन बिल्डिंग का नाम था वाटरलू। रिगल सिनेमा के सामने था वो सेंटर। तो पुष्प शांता दादी जी ने कहा, बुलाया मुझे और बोला कि ये निर्वैर भाई जो है ना, ये नेवी में सर्विस करता है, तो ये अपनी ड्यूटी में चला जाएगा, तो ये दूध कभी-कभी लेट हो जाता है, दूध ला के देता है मुझे। तो वहाँ दूध का डिपो होता था, बोतल में दूध मिलता था, तो प्योर और पाउडर दोनों प्रकार की बोतल होती थी। तो हमें बतलाया कि यहाँ से तुम दूध की सेवा किया करो। तो फिर मैं वहाँ से जाता था खास दूध के लिए और उनको दूध दे के फिर मैं वापस बाबा के पास आ जाता था। और बाबा रोज अमृत वेले गार्डन में जाते थे चक्कर लगाने के लिए। तो वहाँ दो गार्डन था, एक नेहरू गार्डन, एक हैंगिंग गार्डन। तो रोज बाबा जाते थे, तो मुझे ख्याल आया कि बाबा रोज जाते हैं, हमने अभी गार्डन नहीं देखा है, हमें भी देखना चाहिए। तो मैंने संतरी दादी से पूछा कि बाबा कहाँ जाते हैं? तो कहने लगी वहाँ गार्डन में जाते हैं, हैंगिंग गार्डन है। तो पूछती है कि तुमने देखा है? मैंने कहा नहीं, मैंने तो नहीं देखा हूँ। शायद उन्होंने बाबा को बता दिया होगा।
दूसरे दिन सुबह सुबह आई मेरे पास, कहती जल्दी जल्दी नहा धो लो, और बाबा ने कहा कि इसको बाबा के साथ जो है ना गार्डन में लेके जाना है। तो बाबा के साथ गार्डन में जाने का मौका लगा और बाबा को काकू भाई जी थे एक, जो नलिनी बहन के पिताजी, तो कभी बाबा उनकी गाड़ी में बैठते थे, कभी रमेश भाई की गाड़ी में बैठते थे। तो काकू भाई की गाड़ी में उस दिन बाबा बैठे और वहाँ गए। तो बाबा ने मुझे कहा कि बच्चे देखो सामने वो लॉन्ग बूट, वो बहुत बड़ा लॉन्ग बूट था, उसमें बच्चे जो है ऊपर से बूट के अंदर जाते थे, इधर से निकल, नीचे से निकल जाते थे, ऐसा उसमें रास्ता बना हुआ था। तो बाबा ने कहा बच्चे देखो बूट देख रहे हो ना? तो बाबा ने कहा कि ये बाबा जो है ना ये भी लॉन्ग बूट है। तो मैं तो बाबा की तरफ देखता ही रह गया। बाबा ने कहा ये शिव बाबा का लॉन्ग बूट है, ब्रह्मा बाबा जो है। तो इस तरह से बाबा के साथ घूमने का भी मौका लगा बॉम्बे में। फिर बाबा दिल्ली आ गए, ओ सॉरी मधुबन में आ गए। फिर नेक्स्ट ईयर बाबा दिल्ली आए। तो दिल्ली की कहानी तो मैंने कल दिन में दो बजे की क्लास में, बारह बजे की क्लास में सुनाया था कि कैसे बाबा अमृत वेले योग में बैठ गए और साकाश दे रहे थे एक बांधेली माता को। आप सभी ने सुना ही होगा, उसको हम रिपीट नहीं कर रहे हैं, उसको हम रिपीट नहीं कर रहे हैं, सुना दूं क्या? ऐसा था कि मधुबन में बाबा डेढ़ दो बजे उठ करके तपस्या करते थे अपने कमरे में। बाबा के कमरे में गद्दी देखा होगा, उस पर बैठ करके बाबा तपस्या करते थे, योग करते थे। और मम्मा भी अमृत वेले उठ करके योग करती थी। कई बार मम्मा बाहर बैठ जाती थी, चांदनी रात होती थी ना, तो कमरे के बाहर भी बैठ जाती थी, चारपाई बिछा देते थे, क्योंकि उस समय ज़्यादा और कुछ चेयर वेयर ये सब सोफा तो हुआ नहीं करता था। तो, तो बाबा अमृत वेले योग में बैठते थे और सभी बच्चों को साकाश देते थे। मम्मा भी साकाश देती थी। तो एक बार किसी ने, एक बहन ने मम्मा से पूछा कि मम्मा आज आप रात्रि को बैठे थे, क्योंकि जब मम्मा बैठती थी तो और भी तीन चार बहनें भी बैठ जाती थी साथ में।
तो एक बहन ने मामा से पूछा कि मामा, आप रात अमृत वेले जब योग में बैठे थे तो ऊपर सितारों की तरफ, आसमान में चंद्रमा की तरफ देख रहे थे, तो आप ऊपर क्यों देख रहे थे? तो मामा ने कहा कि योग की शक्ति से, मामा ने साधना शब्द यूज किया था। मामा ने कहा हम साधना में बैठे थे तो साधना में बैठ करके सबको वाइब्रेशन दे रहे थे, इन तत्वों को भी वाइब्रेशन दे रहे थे, सूरज, चांद, सितारे, पांचों तत्वों को पावन करना है, पूरे विश्व को पावन करना है, सतयुग लाना है, तो सबको हम जो है वाइब्रेशन दे रहे थे पावन बनाने के लिए। और बाबा भी अमृत वेले सभी को साकाश देते थे। तो एक बांधेली बहन का पत्र आया था बाबा के पास। तो वो बांधेली बहन जो है उसने बाबा को पत्र लिखा कि बाबा आज हमको पति ने मारा है और शरीर दुख रहा है। तो उसका जब पति बाहर चला जाता था नौकरी पर अपने काम काज में, तो वो किसी तरह से सेंटर से मुरली मंगा लेती थी, मुरली पढ़ती थी। और मुरली जो पढ़ती थी वो बाथरूम में पढ़ती थी ताकि कोई देख ना पावे। लेकिन एक दिन आउट हो गई मुरली। जब आउट हो गई तो उसके पति ने मारा। तो उसने बाबा को लिखा कि बाबा हमको ऐसी मार पड़ी है और पूरा शरीर दुख रहा है। तो बाबा जब दिल्ली आ रहे थे तो बाबा दो बजे उठ करके ट्रेन में बैठ करके उस आत्मा को, उस बांधेली माता को साकाश दे रहे थे, योग की शक्ति दे रहे थे। तो बाबा के साथ में बाबा का स्टाफ भी था पांच छह भाई बहनों का। उसमें विश्व किशोर दादा जो बाबा के मैनेजर थे वो भी साथ में थे। तो उनकी कहीं नींद खुल गई तो उन्होंने देखा कि बाबा उठ करके बैठे हुए हैं। तो उन्होंने बाबा को कहा कि बाबा आप इतनी जल्दी क्यों उठ गए हो, कोई विशेष बात है क्या? तो बाबा ने कहा मैं शिव बाबा को याद कर रहा हूं। तो उन्होंने कहा बाबा आप दिन में भी रेस्ट नहीं किए और सुबह सात बजे जब आप दिल्ली पहुंचेंगे बहुत से भाई बहनें आए हुए होंगे, आप उनको क्लास कराएंगे, मुरली क्लास होगी, तो आप बुजुर्ग हैं तो आप थोड़ा रेस्ट कर लीजिए।
तो बाबा ने कहा नहीं, मेरा यही टाइम है बाबा को याद करने का। तो दोबारा उन्होंने रिक्वेस्ट किया, तो बाबा ने कहा कि तुम जो है पाई पैसे के मिनिस्टर से टाइम लेते हो, हैं, और अपनी नींद का भी ख्याल नहीं करते हो, पहले जाके उसके पास बैठ जाते हो मिलने के लिए, और हमारा तो सुप्रीम बाप है, वो हमारा टाइम अपॉइंटमेंट है, तो मैं कैसे छोड़ूंगा। तो खैर बाबा तपस्या में बैठ गए और उस बांधेली माता को बाबा साकाश दे रहे थे। इधर वो बहन तो सो रही थी रात्रि के दो बजे, लेकिन स्वप्न में उसने क्या देखा सोते सोते कि बाबा मेरे पास खड़े हैं, मेरे माथे पर हाथ फेर रहे हैं और कह रहे हैं कि बच्ची तुम्हारे सब दुख दर्द दूर हो जाएगा। और वो दुख दर्द सचमुच जब उसकी नींद खुली ना, तो उसने महसूस किया कि हमारे दुख दर्द सब दूर हो गए, जो तकलीफ पहले थी वो नहीं है। तो उसने बाबा को पत्र लिखा, पत्र लिखा तो वो बाबा के पास वो पत्र पहुंचा। तो जब बाबा के पास वो पत्र पहुंचा तो बाबा वो तारीख लिखते ना पत्र में, तो बाबा ने वो तारीख दिखलाई कि देखो इस बच्ची ने इस तारीख को पत्र लिखा है और इसी तारीख को बाबा ने उसको साकाश दिया था। तो बाबा ने कहा आप बच्चे भी बाबा की याद में बैठ करके ऐसे योग का साकाश तो अभी बोलते हैं, पहले करंट बोलते थे, योग की करंट भेजो। तो बाबा ने कहा कि ऐसे योग की शक्ति भेजो, करंट भेजो उन आत्माओं तक। तो साकार में Brahma Baba इस प्रकार से तपस्या करके और सेवा करते थे और पूरा दिन बीच-बीच में इसका अभ्यास भी करते थे। और जो भी कोई पार्टी बाबा को मिलने के लिए आती थी, बाबा झोपड़ी में मिलते थे, तो उन समय भी वो पार्टियां भी अनुभव करा, अनुभव सुनाती थी कि देखो जब मैं बाबा को मिल रही थी तो ऐसे लगा कि बाबा यहाँ नहीं है। तो मतलब बाबा वो फरिश्ते स्वरूप का, उस आकाश का वो अनुभव करते थे, वो सेवा करते थे। फिर वो बहन कुछ दिन के बाद, क्योंकि वो तो बांधेली थी, कुछ समय के बाद जब वो बाबा से मिली तो बाबा को बतलाया कि बाबा हमको बंधन है। तो बाबा ने कहा बच्ची तुम जितना जितना योग में रहोगे ना तुम्हारे बंधन कट जाएंगे। और उसके पति के लिए कहा कि वो भाग जाएगा तुम्हारा घर, घर छोड़ करके।
तो फिर जब मैं दिल्ली में आया तो उस बहन को मैं जानता था, उस बहन के घर गया मैं और मैंने कहा कि वो भाई कहाँ है? तो बोला वो हरिद्वार भाग गया। तो मैंने कहा हरिद्वार क्यों गया? तो बोला पता नहीं, संन्यासी बन गया होगा। तो उस बहन को तो आप लोगों ने नहीं देखा होगा, लेकिन उस बहन की जो बच्ची थी ना, वो यहाँ ORC में समर्पित थी, जिसको आप लोग जानते हैं मधु बहन। उसकी मम्मी का नाम था शीला बहन। तो इस प्रकार से ये भी एक साकार बाबा की कहानी है जो आपको सुनाया। शीला बहन पहले बांधेली थी, आठ तो बच गया।